हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं अपने सब्जियों का अपडेट दूँगी मैं, जो कि मैंने लगाया हुआ था। तो एक हफ़्ते पहले मैंने दिया था आपको अपडेट इसकी। तो ये बहुत ही छोटी छोटी थी और ये कोहड़ा है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं। एक, दो, तीन, चार और दो, छः छः प्लांट इसमें मैंने लगाया हुआ है फ्रेंड्स। तो देखिए कितने हेल्दी ये सब हो गए हैं और ये सब मैंने अपने छत पे लगाया हुआ है। और कल इसमें बहुत सारा घास निकला हुआ था तो मेरे हस्बैंड आके सभी को निकाले थे। और मैंने बोला रहने दीजिए तो बोले नहीं सारे प्लांट्स को बहुत नुकसान होगा तो इसलिए मैंने सब निकाल दिया। वो छत पे आते रहते हैं चेक करने, कहीं पानी का जो पाइप है, नाली, वो सब ना जाम हो जाए बारिश में फ्रेंड्स, इसलिए। तो ये सब वो आके चेक करते हैं तो सारे घास पात को निकाल दिए थे। तो चलिए मैं पहले अभी सभी को दिखाती हूँ। तो मेरा ये पहला कैरी है, आप देख सकते हैं कितना हेल्दी इसमें छः प्लांट कोहड़े का लगा हुआ है। और दूसरा कैरी मैंने देखिए फ्रेंड्स, ये करेला को लगाया हुआ था, ये भी देखिए कितना हेल्दी निकला हुआ है। और छत पे लगाने से ही फ़ायदा है फ्रेंड्स की अगर मैं कोई सहारा इसे नहीं भी दूँगी तब भी ये अच्छे से यहीं छत पे ही फैलेगा। और नहीं तो इधर दीवार के साइड में कुछ रख दूँगी लकड़ी वगैरह, तभी अच्छे से लग जाएगा, चढ़ेगा फ्रेंड्स, और अच्छा फ्रूटिंग करेगा। और छत पे काफ़ी धूप मिलेगी तो ये फरेगा फ्रेंड्स। और अब बंदर नहीं आएँगे क्योंकि सारे आम को वो सब खा चुके हैं। तो ये मेरा दूसरा क्यारी करेले का है, तो करेले का अपडेट है फ्रेंड्स। और एक हफ्ता पहले ये बिल्कुल बहुत ही छोटा छोटा था। और ये तीसरा क्यारी, इसमें धनिया तो कोई नामो निशान नहीं है क्योंकि धनिया लगाने का भी सीज़न भी नहीं है फ्रेंड्स, अगर निकलना होगा तो निकलेगा। लेकिन मैं एक इसमें सेम लगाई थी, वैसे तो मैंने तीन चार लगाया है तो अभी एक ही निकला है। तो फ्रेंड्स तो आप सेम को भी लगा सकते हैं। ये देखिए ठंडी आते आते ये बहुत ज़्यादा ही फरने लगेगा फ्रेंड्स। तो ये मेरा तीसरा क्यारी का अपडेट है कि इसमें धनिया बिल्कुल नहीं निकला है और सेम बाद में लगाया था तो निकल गया है। तो अब ये मेरा चौथी क्यारी है फ्रेंड्स, जिसमें हमने लौकी को लगाया हुआ है, आप देख सकते हैं। और बहुत सारे लौकी को इसमें लगाया हुआ है। इसमें भी देखिए एक, दो, ये तीन, ये चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ लौकी लगी हुई फ्रेंड्स इसमें। और एक इसमें भी मैंने सेम को लगाया हुआ है।
तो इसमें भी इतने सारे प्लांट हैं और चौथी क्यारी है मेरी और ये भी काफ़ी लौकी हेल्दी है। तो आज मैं सभी की पिंचिंग करूँगी। तो दो से तीन बार जब अगर आप किसी भी प्लांट की पिंचिंग कर देते हैं तो वो बहुत ही हेल्दी भी हो जाता है और अच्छी फ्लावरिंग, फ्रूटिंग सब कुछ करने लगता है फ्रेंड्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें ये नोनी का साग भी जमा हुआ है जो कि जिउतिया में तो खाया ही जाता है। और ऐसे भी आप इसकी पकौड़ी धो के, इसको बहुत खट्टा खट्टा लगता है ये तो इसको धो के थोड़ा सा बेसन में हरी मिर्च, धनिया, लहसुन मिला के और इसकी पकौड़ी बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए, इसमें इतने सारे जमे हुए हैं नोनी का साग, देख सकते हैं आप। तो बहुत महँगा मिलता है नोनी का साग और ज़्यादातर ये बिहार में नोनी का साग, मड़ुआ की रोटी और भी और नोनी के साग बिहार में ज़्यादातर खाया जाता है। तो बिहार के लोग जहाँ भी होंगे इस पौधे को पहचान रहे होंगे। और यूपी में यूपी में तो मैंने नहीं देखा है कि ये से खाया जाता है। और एक सतपुतिया होता है, उसे भी खाया जाता है। तो इसमें फ्रेंड्स देखिए कितना हेल्दी मेरा लौकी का प्लांट है। तो चलिए अब हम इसकी पिंचिंग करते हैं। ये देखिए तो ये जो आप ये वाला देख रहे हैं ना, ये बीच का तो इसे ही मैं यहाँ से कट कर दूँगी। ये देखिए ये देखिए। तो ऐसे ऐसे ही मैं यहाँ से सभी को कट कर दूँगी। और फिर मैं अगले संडे को इसका अपडेट आपको ज़रूर दूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए, अभी छोटा ही छोटा निकला है, लेकिन मैं पिंचिंग इसकी कर दे रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए तो एक ब्रांच से आपको पता ही है कि तीन चार ब्रांच निकलता ही रहता है, तो पिंचिंग इसीलिए किया जाता है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये जो छोटा सा है यहाँ पे निकला, इसी को यहाँ से करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए तो इस तरीके से मेरा ये चौथा क्यारी है, काफ़ी हेल्दी है। और आज मैं फिर से कुछ इसमें लगाऊंगी, तो क्या लगाऊंगी वो भी आपसे शेयर करूंगी फ्रेंड्स। तो अब आ गई हूँ मैं कोहड़ा के पास और इसे भी पिंचिंग कर दूंगी। तो ये देखिए, ये वाला जो है, ये देखिए, तो ये बीच से हमें ये पिंचिंग कर देना है फ्रेंड्स। ये देखिए, इस तरीके से हमें पिंचिंग कर देना है फ्रेंड्स और ढेर सारे ब्रांच निकलेंगे इसमें से। और आप देख सकते हैं, ये देखिए, बस ऐसे काफ़ी प्लांट हेल्दी हो जाएगा। और और एक यहाँ पे है तो इसे मैं कर दे रही हूँ। ये देखिए, ये बीच वाला जो है, बस इसे ही पिंचिंग कर देना है फ्रेंड्स। तो बस आज की हमारी पिंचिंग हो गई और फिर मैं अगला पिंचिंग जब करूँगी फिर आपसे दिखाऊँगी। कम से कम तीन बार करूँगी फ्रेंड्स। और ये नीचे के पत्तियों को इस तरीके से हटा दूँगी ताकि जो पौधे हैं सड़े नहीं। नीचे जो पत्ती है, जो जो ज़मीन से टच कर रहा है फ्रेंड्स, उसे हटा देना है। ये देखिए, ताकि जो हमारे प्लांट्स हैं हमारा जो ये पौधा है सड़े नहीं फ्रेंड्स। तो नीचे नीचे की पत्तियों को आपको एकदम इस तरीके से, ये देखिए, यहाँ पे जैसे है, इसे हटा देना है। तो देखा आपने फ्रेंड्स कि इस तरीके से हमें गार्डनिंग करना है और कुछ भी नहीं करना है, बस मैंने आके लगा दिया था और सब कुछ अपने से इतने अच्छे से सब निकल गए हैं और करेला भी निकले हैं। और इसमें चलिए मैं क्या लगाती हूँ वो आपको दिखाती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा दूँ पहले। ये देखिए ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, ये कितने बड़े बड़े सीड हैं, ये मैं आपको हाथ में लेके दिखा रही हूँ। ये देखिए, इसमें करेला का है। तो देखिए फ्रेंड्स, इतना बड़ा बड़ा सीड शायद ही आपने देखा होगा भिंडी का। ये देखिए, ये वाला भिंडी है फ्रेंड्स, ये रेड वाला जो है, और ये करेले का है, और बाकी जो इसमें छोटा छोटा दिख रहा है वो टमाटर का सीड है फ्रेंड्स। तो भिंडी का आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, और ये गारंटी है कि करीब पंद्रह से एक महीने में ये फ्रूटिंग करने लगेगा। तो ये सीड फ्रेंड्स बेंगलोर से आया है और मैं आज इसे लगाऊंगी और पहली बार, और जिसको चाहिए उसको दे भी दूंगी फ्रेंड। देख रहे हैं कितना सारा, बहुत सारा सीड वहाँ से आया हुआ है। तो आपको देख के ही लग रहा होगा कि सीड कितने हेल्दी हैं। तो चलिए हम लगाते हैं। तो इस तरीके से, और भिंडी को मैं पहली बार ही लगाऊंगी फ्रेंड्स। ये देखिए, तो मैं एक सीड इसमें डाल दूंगी, होल किया है इसमें डाल दूंगी फ्रेंड्स। और इसका पौधा भी बड़ा बड़ा ही होता है तो ज़्यादा नहीं लगाऊंगी। ये देखिए, ऐसे मैं इसमें तीन डाल दूंगी भिंडी को फ्रेंड्स। ये देखिए, और ये सब छत पे इसलिए लगा रही हूँ फ्रेंड्स कि बाकी सब्जियों के तरह ये भी फरेगा। और ये करेला भी है फ्रेंड्स ना, देखिए ये बहुत अच्छा वाला करेला है, तो इसे मैं लगाऊंगी फ्रेंड्स। और ये सब सीड जो है बेंगलोर से मेरा भतीजा भेजा है, तो वो उसने बताया कि ये बुआ वहाँ पे एनजीओ है, वहाँ पे ये एनजीओ के लिए सब्जियाँ उगाई जाती हैं, तो वहीं से वो हमें भी सीड दिया है। तो बहुत ही हेल्दी सीड है। और वो तो बोल रहा था कि चौदह से पंद्रह दिन में गारंटी है हार्वेस्टिंग करना फ्रेंड्स। तो तीन करेला उसमें मैंने लगा दिया, और इसमें तो अभी सेम को लगाया है तो देखती हूँ। और इसमें फ्रेंड्स, इसमें भी भिंडी को लगा दूँगी फ्रेंड्स। और मैंने भिंडी को अभी तक कभी भी नहीं लगाया है, तो सोच रही हूँ कि आज लगा ही दूँ फ्रेंड्स। तो देखिए, इस तरीके से। और सब्ज़ियाँ मिले, नहीं मिले फ्रेंड्स, लेकिन लगाना बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसलिए मैं ये सब लगाती रहती हूँ, ये देखिए। और एक यहाँ लगा दे रही हूँ। और अपडेट ज़रूर आपको दूँगी फ्रेंड्स। और अभी तो इसमें करेला ही फैल जाएगा, लेकिन ये वाला भी करेला लगा दे रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा वाला करेला है फ्रेंड्स। तो इसे भी मैं लगा देती हूँ, ये देखिए। इस तरीके से होल करना है और दबा देना है फ्रेंड्स। तो सब्ज़ियाँ लगाना तो आप सभी को पता ही है, आप लोग भी लगाते ही रहते हैं। तो बस कुछ भी नहीं करना रहता है सब्जियों को लगाने में। ये देखिए। तो इसमें मैंने करेला और भिंडी को लगा दिया फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं, छः, तीन भिंडी और तीन करेला को मैंने इसमें लगाया तो क्योंकि सॉरी, काफ़ी स्पेस भी थोड़ा चाहिए फैलने बढ़ने के लिए तो तीन तीन छः लगाया है। और इसमें भी मैंने, और एक देखिए ये भिंडी यहाँ पे गिरा हुआ है तो इसे भी मैं यहाँ पे लगा देती हूँ फ्रेंड्स। तो इसमें भी मैंने भिंडी को ये सब लगा दिया है। और ये देखिए टमाटर है फ्रेंड्स, ये देखिए। तो इसे मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ। टमाटर को तो मैं बस ऐसे ही ये दे रही है, देखिए मैं इस तरीके से छींट दूँगी, यानी बिखेर दूँगी फ्रेंड्स, और ऐसे मिट्टी इसके ऊपर कवर कर दूँगी। और जब टमाटर निकलेगा तो मैं फिर, और मेरा भतीजा बोला है कि टमाटर ये सब सारे गमले वाले हैं और सभी की फ्रूटिंग चौदह से पंद्रह दिन में होने लगेगी फ्रेंड्स, लगाने के चौदह पंद्रह दिन बाद फ्रेंड्स। तो चलिए हम भी लगा के देखते ही हैं कि क्या होता है। और एक करेला यहाँ पे था, निकल गया है, ये देखिए। तो आज का मेरा संडे अपडेट यही था फ्रेंड्स, सब्जियों को लगना, लगाना और बाकी सब्जियों को आपको दिखाना फ्रेंड्स। तो इसमें मैंने टमाटर को लगाया, भिंडी को लगाया और ये करेला को लगाया फ्रेंड्स। ये सारे सीड को मैंने दिखा दिया। और चलिए अब चौथी क्यारी में भी कुछ लगा देते। इस चौथी क्यारी में भी फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जिसमें लौकी लगा हुआ है, यहाँ पर मैं होल करके भिंडी को साइड में लगा दूंगी फ्रेंड्स। कहीं कहीं लगा दे रही हूँ। और इसमें मिट्टी काफ़ी अच्छी मैंने बना के डाला था फ्रेंड्स। और इस बार तो मैंने इसमें नीचे से लीफ कंपोस्ट भी सारा डाल दिया है, जो मैंने नीचे बना के रखा था सभी इसी में डाल दिया है फ्रेंड्स।
तो काफ़ी अच्छी सब्ज़ियाँ होंगी फ्रेंड्स। तो थोड़ा सा आपको दिखा दे रही हूँ किस तरीके से आप भी गार्डनिंग कीजिए। और कई हमारे दोस्त जो हैं हमसे पूछ रहे थे कि आपने कैसे ये क्यारी बनाई है, क्या इस पे सीलन छत पे नहीं होगा। तो मैंने नीचे बताया था कि वेस्ट प्लास्टिक जो हमारे घर से निकलती है उसे मैंने डाला हुआ है। इस तरीके से डाल के आप क्यारी को बना लीजिए फ्रेंड्स, कोई दिक्कत नहीं है। और जब मन चाहे आप हटा भी सकते हैं। तो बस इस तरीके से सब्जियों को आप लगा दीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। जब सब्जियाँ निक, निकलती हैं फ्रेंड्स तो देख के इतना मन खुश होता है, उतना किसी भी चीज़ से आपको नहीं मन खुश होगा जितना सब्जियों को देख के, पेड़ पौधों को देख के मन खुश होता है फ्रेंड्स। तो बस अब इसमें नहीं लगाऊँगी फ्रेंड्स, क्योंकि इसे भी फैलने का जगह मिलना चाहिए। तो इतने सारे को लगा दिया है और ये सब थोड़ा सा गिर गया है फ्रेंड्स, तो इसे मैं और एक आध सोच रही हूँ करेला नहीं फ्रेंड्स, इसमें करेला को नहीं लगाऊँगी फ्रेंड्स। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आज मैंने इतने सारी सब्जियों को लगाया, तो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। मेरा सब्जियों का update, Sunday garden, kitchen garden update. और हेल्दी हेल्दी मेरी सब्जियों को देखिए और आप ज़रूर बताइएगा। और अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक। और ये देखिए इसमें पत्तियों में कीड़ा लगा है तो मैं इसे तोड़ लूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स। तो अगर आपको इस तरीके से पत्तियाँ दिखे तो तुरंत उसको आप तोड़ दीजिए। ये मत सोचिए कि प्लांट कैसा लगेगा, बिल्कुल नहीं, ये सोचना ही नहीं है। बस पत्तियों को ही हटा देना है फ्रेंड्स। और नीम ऑयल का बीच बीच में आके इसमें राख का छिड़काव कर दीजिए फ्रेंड्स, नहीं तो अगर एक भी पत्तियाँ ख़राब होंगी ना तो सारे प्लांट्स ख़राब हो जाएँगे। तो इस तरीके से करना है। और इसमें नीम ऑयल तो कम, राख को ही, चाहे लकड़ी का राख हो चाहे गोबर के गोईठा का उपले का राख हो, वही लाकर सब्जियों पे राख को ही डाला जाता है फ्रेंड्स। तो बस आज की मेरी यही अपडेट अपडेट थी सब्जियों की फ्रेंड्स। कैसी लगी आपको? थोड़ी सी अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, बिना लाइक किए बिल्कुल नहीं जाइएगा। और पहली बार विजिट कर रहे हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फिर अपडेट के साथ, सब्जियों के अपडेट के साथ फ्रेंड्स। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग। आप लोग भी अच्छे से गार्डनिंग कीजिए, खुश रहिए। Bye bye.